की गाइस वेलकम और वेलकम बैक टू मैं यूटुब चैनल संगम पांडय होग वार दूंग वीडियो में आप लोग के साथ एक प्रोड़क्ट रिव्यू सेयर करूँगी जो कि बहुत ही अच्छा लगा मुझे तो मैं सोचे आप लोग के साथ एक रिव्यू सेयर कर देती मैं सो देखिए आज का जो हमारा प्रोड़क्ट का रिव्यू है वो है हमारा यह देखिए कोई लाइट के रिफ्लेक्शन आ रही है इसके डब्बे पर तो मैं आप लोगों को बोलते रही है एक कलरवार का रेडियंट वाइट अल्ट्रा वाले फैरनेस कॉम्पेक्ट इस नहीं करते हो तो थोड़ी सी आपकी जो मैट मैट लूप आता है जब ही आप कॉम्पेक्ट यूज करने के बाद आपका रिव्यू सेयर कर रही हूं मैं इसमें लिखा हुआ है इसका नेट वेट जो है वो 9 ग्राम है तो देखिए इसमें लिखा हुआ है रेडियंट वा अल्टा वायलेट पायलेट पॉटेक्टर कराण़ेगा है इसमें वो सारे मिले उवे है यूज कि आपकी स्कीन के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छे होते हैं मैं एपके करके आप बताऊंगे कि इसमें कौन-कौन से इंवीरेंट मिले हुए हो ते हैं सो देखिए SPF 18 for sun protection against darkening आपको इसमें SPF 18 मिल जाएगा जो कि sun protection के से काफी जादा आपको प्रोटेक्ट करके रखेगा इसमें vitamin C for visible fairness आपको इसमें vitamin C मिल जाएगा जो कि skin के लिए बहुत ही अच्छा होता है vitamin C आपके जोगी skin है उतको shiny बनाके रखने में बहुत जादा help करता है vitamin C and vitamin E जो है वो nourishment anti-aging को आपको दूर करेगा जैसे vitamin E बहुत सार आप serum लेते हो तो अगर आप serum लिये हो तो आपको अच्छा serum आपको मार्केट में 1000 रुपिल से कब नहीं मिलेगा अगर अच्छा serum लेते हो vitamin E का तो और इसमें vitamin E का मिला हुआ है जो कि आपको anti-aging की problem को दूर करेगे and light weight है और oil free है super smooth formula है so यह overall बहुत ही अच्छा है suitable for everyday अगर आप daily में भी यूज़ कर रहे हो like आप office जा रहे हो पार्टी में जा रहे हो बहार जा रहे हो market जा रहे हो आप everyday के लिए आप इसी यूज़ कर सकते हैं बहुत ही बढ़ी है यह बहुत अच्छा coverage प्रोवाइड करत यह बहुत है अच्छां आप बहुत है और यह तो मैं इसका लिंक description box में दे दूँगी अगर आप buy करना चाहते हैं तो आप आप आपसे easily जा करके buy कर सकते हैं इसको मैं खोल के दिखाते हूं कि इस तरीके से अंद्र का डबब्ण safety कर दाया करता है इस तरीके से ये लगाने के बाद परेस्ट आ उमी डीवाएगTu इस तरीके से दब्ब में निकाला हूँ इस तरीकिके कर दाहिए 2003D बूछ साह गभबब, बहुत प्यारा लग़ रहा है इसके जो पीछे में लिखे हुए है, वह कहां सी इसके बने हैं, कौन एक जगह से बने हुए, मैनुफार्टरिंग कहां से हुआ है यह सारे लिखे हुए हैं कितने दिन तक के आप यूज करें लाइक आपके मैनुफेक्ट्रिंग कब हुई है और कब तक एकस्पायरी टेप लिखा हुआ है तो 18 में ये मैनुफेक्ट्रिंग हुआ है तो 21 तक के इसका वैलिडिटी है तो आप इसके लिए इसी यूज कर सकते हैं और मैं आप लोग को सजेस्ट करूँगी कि अगर जो भी प्रोड़क्त आपके एकस्पायर हो गया है तो प्लीज आप इसी उजमत कीचेगा यूंकि असकीन है इसकीन को बचा कर रखना क्योंकि ब इसकीन कोई भी यूज ना करें आप जब भी मार्केट के कोई भी प्रोड़क्त ले रहे हैं तो आप लोग खुद से एक वाच एक कर लें कि हाँ कब का बना हुआ है और कपका के इसका एकस्पायरी डेट है तो देखिए मैंने खोड़ी तो इस तरीके से इस निकास लेगी तो आप इसे अपने इसली मीरर से आप देख इसकते हूँ पहुत से लोग मैंने बहुत से लग के देखि है तो आप इसे कर लें में निकार इचा है इसमें आपको ब्रस लेने की जरूरत भी मीं नहीं रहीग तो आप इससे करके लगा सकते हैं अगर आप सफर में जा रहे हैं तो बहुत ही अच्छा है देखिए मैं इसी के हेल्ट से अपने फेस पर यूज करूंगी क्योंकि ब्रस का यहां पर यह काम कर रहा है एक तरीके से एंड इससे भी लग जाती है ऐसा कुछी है कि जब भी से मेल्ट भी हो जा रहा है अच्छा से ब्लेंड हो जा रहा है यहां पर आप यहां खुद देख सकते हैं कि हमारे जो भी है स्कीन पर कितना अच्छा लाइट ला दिया यह जो हमारा कॉम्पेक्ट है तो I hope कि आप लोग को हमारे वीडियो पसंद आया हो अगर पसंद आया ह वाइस तो प्रीज आप मेरे वीडियो को लाइक कर दीजेगा सब्सक्राइब कर दीजेगा एंड अपने फ्रेंड और घंदी के साथ सेयर कर दीजेगा मैं ऐसे छोटे-छोटे वीडियो लेट करके आते हैं और आप मुझे कमेंट डाम जरूर कीजेगा कि आप लोग को किस टॉपिक वीडियो चाहिए सो आज के लिए इतना ही बाबाय टेक क्या